Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे सरकार हर साल बजट में बदलाव करती है, डॉक्टर ने उसकी दवाइयों में कुछ बदलाव किए हैं, अब मैं अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव कर रहा हूँ, तुम्हें अपने खान-पान में कुछ बदलाव करने चाहिए। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी चीज़ में बदलाव करने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम मेक चेंजेस का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है बदलाव करना या फिर बदलाव लाना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद मेक चेंजेस इन आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं जिनमें हम उस चीज़ को मेंशन करते हैं जिसमें बदलाव करने की या बदलाव लाने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात कर रहे हैं। यहाँ पर ये जो मेक है ये as a main verb use होता है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि मेक्स, मेड, मेकिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। सरकार हर साल बजट में बदलाव करती है या फिर सरकार हर साल बजट में बदलाव लाती है, दोनों का सेंस एक ही है, बस कहने का फर्क है। The government makes changes in the budget every year. The government makes changes in the budget every year. Doctor ने उसकी दवाइयों में कुछ बदलाव किए हैं। The doctor has made some changes in his medicines. The doctor has made some changes in his medicines. अब मैं अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव कर रहा हूँ। I am making changes in my lifestyle now. I am making changes in my lifestyle now. तुम्हें अपने खान-पान में कुछ बदलाव करने चाहिए। You should make some changes in your diet. You should make some changes in your diet. Boss अगले महीने से काम में कुछ बदलाव करने वाले हैं। Boss is going to make some changes in the work from next month. Boss is going to make some changes in the work from next month. तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ बदलाव क्यों नहीं करते? Why don't you make some changes in your life? Why don't you make some changes in your life? क्या उसने अपने व्यवहार में कोई बदलाव नहीं किया? Didn't he make any changes in his behavior? Didn't he make any changes in his behavior? अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं अपने रूटीन में बदलाव कर रहा हूँ। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।